नमस्कार साथियों, ये हमारा एक स्प्लिट एसी है और इसमें प्रॉब्लम है, देख सकते हैं आप स्क्रीन पे इसका आइस आया हुआ था। मैं अभी 2 दिन पहले मशीन को चेक किया तो पूरा आइस आया हुआ था सक्शन और डिस्चार्ज पे। और इस मशीन में हम करने क्या जा रहे हैं, देखिए इसका जो मुख्य रीज़न है ये सक्शन वाल और डिस्चार्ज वाल, यहाँ से माइनर लीकेज है दोनों में। हालांकि सक्शन में ज़्यादा थोड़ा सा ऑयली है, ठीक है। तो सक्शन वाल और डिस्चार्ज वाल हम दोनों को चेंज करने जा रहे हैं, ठीक है। और चेंज करने के साथ साथ सिर्फ मैं आउटडोर को नाइट्रोजन से थोड़ा सा फ्लश करूँगा, कंप्रेसर का डिस्चार्ज लाइन को डिस्कनेक्ट करके, ठीक है। तो चलिए अभी फ़िलहाल में हम मशीन को पूरा ओपन कर लेते हैं, कवर ओवर पाइप को डिस्कनेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। और फिर इसका वाल कैसे चेंज करते हैं और आउटडोर को सिर्फ कैसे फ्लश करूँगा सिर्फ नाइट्रोजन से, उस चीज़ को मैं शो करूँगा। उसके बाद कंप्लीट वैक्यूम गैस चार्जिंग इस पर हम देखने को मिलेगा हमें। अभी देखिए साथियों, पूरा मशीन को मैंने खोल दिया है, पूरा कवर और फ्रंट का और बैक साइड का टॉप को हमने हटा दिया है, ठीक है। और हमारा सब कुछ रेडी है और यहाँ पर हमारा वेल्डिंग सेट हमारा रेडी है, ठीक है। मैं करने क्या जा रहा हूँ देखिए, हालांकि इसमें वाल चेंज करना है हमको, कम सक्शन लाइन का और डिस्चार्ज लाइन का। तो मैं वाल चेंज करने से पहले थोड़ा सा इसको फ्लश करूँगा। फ्लश करने के क्या हमारा तरीका है इसमें, ये जो 3/8 का साइज़ है हमारा वाल, यहाँ पे मैंने 3/8 का एक पाइप लगा दिया है यहाँ पे, और आगे हमारा SS है क्वार्टर का, ठीक है। तो यहाँ से हम नाइट्रोजन डालेंगे तो ये नाइट्रोजन कहाँ जाएगा, यहाँ पे आएगा, ठीक है, क्योंकि ये नीचे से हमारा डिस्चार्ज लाइन है, यहाँ से आएगा, फिर इसके अंदर पूरा घूम के यहाँ पे आएगा। और पता है ये जो कंडेंसर का जो डस्ट होता है, कार्बन होता है, ऑयल होता है, जो डस्ट पार्टिकल वो यहाँ आकर रुक जाता है। तो जब नाइट्रोजन इधर से इधर आएगा तो ये रिवर्स बैक मारेगा और पूरा बैक कहाँ जाएगा, वो पूरा पूरा कंडेंसर कॉइल के अंदर वो घुमाएगा। कंडेंसर कॉइल के अंदर घुमाएगा तो निकलेगा कहाँ से, ये इनलेट है तो ये यहाँ से निकलेगा, यहाँ से ऊपर आएगा और यहाँ से आके निकलेगा। तो मैं यहाँ से डिस्कनेक्ट करूँगा और यहाँ से इसको ब्रिजिंग करूँगा, ठीक है। तो इसको ब्रिजिंग कर लेते हैं और इसको डिस्कनेक्ट कर लेते हैं ताकि हमारा फ्लशिंग वाला काम चालू हो जाए। फ्लशिंग कर लेते हैं, उसके बाद हम वाल को चेंज करेंगे। हालांकि इस वाल को भी चेंज करना है, मैं पुराने वाल पे ही लगे हुए हैं, इसको फ्लशिंग कर लेता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे इसको कनेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे SS line लगा है तो मैं इसको फटाफट यहाँ पे थोड़ा सा ब्रिजिंग कर दूंगा ताकि यहाँ पर हमारा लीकेज ना हो, ठीक है। चलिए हमारा ये हो गया और इसको हमको यहाँ से निकालना है, तो मैं थोड़ा सा इसको हीट करके बस इसको डिस्कनेक्ट कर दूंगा। ये लाइन हमारा नीचे वाला जो लाइन है वो डिस्कनेक्ट कर दूंगा।
और हालांकि इस पर काम करने से पहले इतना श्योर रहे कि दोनों साइड से हमारा गैस निकल चुका है, इसमें गैस थोड़ा भी नहीं है। जो हालांकि इसमें 22 नंबर का गैस है लेकिन गैस बिल्कुल नहीं है इसके अंदर, ठीक है। चलिए मैं इसको साइड कर लेता हूँ। अभी देखिए ये लिक्विड लाइन को डिस्कनेक्ट करने के बाद मैंने वहाँ पे एसएस लाइन लगा दिया जो हमारा डिस्चार्ज लाइन में लगा हुआ, और डिस्चार्ज लाइन में हमारा नाइट्रोजन का सिलेंडर यहाँ पर लग गया। हालांकि इसमें ज़्यादा प्रेशर नहीं है, हाफ है। और मैं इसको पहले हल्का हल्का खोलूँगा, ठीक है। और जब इधर से नाइट्रोजन इधर जाएगा तो पूरा कंडेंसर के अंदर का जो भी डस्ट है, ऑयल है, वो यहाँ से रिलीज होगा। तो यहाँ से मैं हाथ से इसको धीरे धीरे मतलब फ्लश करूँगा ताकि जो डस्ट है वो निकल जाए और तेल और पूरा निकल जाए, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा इसको हम फ्लश कर लेते हैं। इसके अंदर नाइट्रोजन जा रहा है, ठीक है। और यहाँ से मैं फील कर सकता हूँ कि हाँ नाइट्रोजन आ रहा है। तो मैं इसको थोड़ा सा और खोलूँगा ज़्यादा, देखते हैं क्या निकलता है। तेल वेल निकल रहा है। इसको रिवर्स फ्लश करना इसलिए ज़रूरी है कि यहाँ पे जो कैपिलरी है ना, वहाँ पे जब कचरा रुक जाता है वो कैपिलरी से पास नहीं होता है, तो सर्कुलेशन में थोड़ा सा हाई दिक्कत होता है और हाई प्रेशर बढ़ता है बार बार। तो अभी तो फ़िलहाल में तेल निकल रहा है पूरा, इतना बहुत तेल है। ये आखिरी फ्लशिंग करेंगे, इसके बाद बंद कर देंगे। चलिए इतना बहुत है तेल रिलीज़ करने के लिए और कार्बन थोड़ा सा रिलीज़ करने के लिए। अब मैं इसको हटा के वाल निकालना चालू करूँगा। अभी देखिए वाल निकालने से पहले मैं इसका जो दोनों स्क्रू नट है दोनों वाल का, इसको मैं खोल के हटा दूंगा, ठीक है, ताकि जब हम बैक साइड में जब कॉपर पाइप को हीट करेंगे तो आसानी से इसको बाहर खींच के निकाल दें, ठीक है।
चलिए इसको भी हम निकाल देंगे। सक्शन वाला जो वाल है उसका साइज़ है 5/8 का साइज़ है, और जो डिस्चार्ज लाइन है उसका हमारा 3/8 का है। तो लो साइड डिस्चार्ज लाइन का हमारा डिस्चार्ज वाल है। इसको मैं फ्लेयर से काट ले रहा हूँ, ट्यूब कटर से काट दे रहा हूँ, क्योंकि हमारा जो नया वाला वाल है वो स्ट्रेट है, बिल्कुल सीधा है। तो अच्छा है कि मॉडिफाई करने से अच्छा है कि इसको यहीं से हम काट के निकाल दें, ठीक है। और ये जब काट के निकालेंगे तो ये जो साइड का हिस्सा है वो नए वाला पाइप में इन कर जाएगा अच्छे से, ठीक है। तो मैं इसको यहीं से काट दे रहा हूँ। साथियों ये नया वाला वाल है, ये 3/8 का साइज़ है और ये 5/8 का साइज़ है। जब 5/8 का साइज़ में आपको ऐसा मिलेगा, ये डेड कैप आता है जहाँ से एलेंकी लगा हुआ है, कंपनी आपको बंद करके देती है, तो लगाने से पहले इसको खोल देते हैं तो ये बाहर आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पे आकर रुक जाता है। यहाँ पे चार्जिंग लाइन का पिन वाल होता है छोटा सा, तो इसको हम खोल के बाहर निकाल देते हैं ताकि हीट करेंगे तो इसका रबड़ गास्केट ख़राब नहीं हो। अब हम यहाँ पे हीट करेंगे ना तो ये हीट एयर इधर भी निकलेगा और इधर भी निकलेगा, ठीक है। इसलिए इस वाल को खोलना ज़रूरी है। हमने दोनों वाल में खोल दिया है। तो चलिए अब इसको इंस्टॉल करते हैं। अभी देखिए कंप्रेसर का मैं डिस्चार्ज निकाल लिया हूँ, डिस्चार्ज वाल निकाल दिया हूँ, काट के निकाला उसको। और जो सक्शन वाला वाल है मैं इसको यहाँ से हीट करके निकालूंगा, ठीक है। थोड़ा सा पकड़ लिया है, चलिए इसको हम आराम से यहाँ निकाल देंगे। अभी देखिए साथियों, मैं मॉडिफाई कर दिया हूँ और रात होने वाला है, इसलिए मैं थोड़ा सा लाइट ऑन करके इसको शो कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, ये हमारा पुराना वाला जो यहाँ पे लगा हुआ था उसको मैं बाहर करके काट लिया, तो वो पाइप यहाँ पे आ जा रहा है। अब वही पाइप इस 3/8 के पाइप में इन हो जा रहा है, ठीक है। और ये स्विचिंग किया हुआ है यहाँ पे, तो हमको यहाँ पे काटने की ज़रूरत नहीं है, तो हमने इसको यहाँ पे ऑलरेडी इंस्टॉल कर दिया है, सिर्फ ब्रिजिंग करना बाकी है हमारा। तो ये हमारा फाइनल हो गया। 5 8 का साइज़ में है, 5 8 के साइज़ में यहाँ पे स्विचिंग किया हुआ, यहाँ पे ये हमारा 5 8 का एक एल्बो है, तो मैं यहाँ पे एक 5 8 का टुकड़ा करीबन 1 इंच के आसपास काट के इसको इसके अंदर इन कर दिया। तो मैं इसको हीट करके ब्रिजिंग करूँगा और ये पाइप हमारा इस 5 8 के एल्बो में चला गया है, तो यहाँ पे ब्रिजिंग करूँगा, फिर यहाँ पे ब्रिजिंग करूँगा और ऊपर में ये वाला लाइन निकाला था यहाँ पे देख सकते हो फ्लशिंग के लिए, तो इसको ब्रिजिंग करूँगा। तो ये जितने टाके हैं मैं इसको भी चल रहा हूँ ब्रिजिंग करने के लिए। ब्रिजिंग करने के बाद हम नया वाला जो पूरा पाइप है उसका फ्लेयर नट काट के मैं नया फ्लेयर नट बनाऊंगा, ठीक है, जो हमारा पाइप है, क्योंकि वो भी वहाँ से थोड़ा सा बेंड हो चुका है। तो चलिए इसको हम पहले फाइनल कर लेते हैं। और देखिए, हीट करने से पहले हम यहाँ पे भीगा हुआ कपड़ा थोड़ा सा लपेट देंगे ताकि ये ज़्यादा हीट ना हो, ठीक है। तो चलिए, तो मैं डिस्चार्ज लाइन को मैं हीट कर रहा हूँ और डिस्चार्ज वाले लाइन पे हमारा जो वाल लगा हुआ है पहले उसको मैं ब्रिजिंग करूँगा। ब्रिजिंग करने से पहले यहाँ भीगा हुआ कपड़ा डाल दिया हूँ। तो इसको हम ऊपर से ही अच्छे तरीके से इस पर कॉपर रॉड चढ़ा देंगे ताकि हमको नीचे जाने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये वाला हो गया सक्शन डिस्चार्ज वाला। और अभी हम सक्शन को हीट करेंगे। तो सक्शन को हीट करने के लिए फिर मैं यहाँ से थोड़ा सा ये कपड़ा इस पर डाल दूँगा और इसमें ज़्यादा हीट करना है तो इसलिए मैं इसको थोड़ा सा फटाफट करूँगा। अभी ये हमारा सक्शन वाला लाइन है, सक्शन वाला वाल को हम लगा रहे हैं। अभी थोड़ा सा फ्लो तेज़ करेंगे, हम इसको हल्का सा पानी जैसे चढ़ा देंगे तो ये पूरा मेरे ख्याल से जॉइंट इसका भर जाएगा।
इसके पीछे साइड में जा नहीं सकता क्योंकि डीप एरिया है, तो थोड़ा सा मैं यहीं से माल मारने का प्रयास करूँगा। चलिए, तो मेरे ख्याल से ये वाला लाइन हो गया। अब हमारा ये बाकी है, तो इसको भी फटाक से हिट कर देंगे। अभी देखिए मेरे पास एसिटिलीन भी कम है, तो मैं इसको फटाफट किसी तरीके से कर देता हूँ। बंद। अभी देखिए साथियों, रात में हमारा गैस सिलेंडर ख़त्म हो गया था और ऐसे टाइम पर ख़त्म हुआ कि हम वेल्डिंग रॉड को निकाल भी नहीं सके। देख सकते हैं वेल्डिंग रॉड कैसे चिपक गया इसके अंदर। तो अभी हमारा दो टाका लगाना है, तीन टाके लगाना है, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे और एक ही ऊपर, ठीक है। तो चलिए हम फटाफट पहले टाके लगा देते हैं, उसके बाद हम फ्लेयरिंग का काम करेंगे, ठीक है। चलिए, तो अभी हम नीचे वाला पाइप को हीट करेंगे। हालांकि ये ऐसे टाइम हमारे पास एसिटिलीन ख़त्म हुआ कि इसको मैं फाइनल नहीं कर सका, ठीक है। चलिए, तो मैं श्योर हूँ कि अब हमारा यह टाँके लग गया, ठीक है। चलिए अब इसका ऊपर लगा लेते हैं। ये हाफ का है और नीचे वाला 5 का है। यहाँ पे ऑलरेडी स्विचिंग किया हुआ था इस लाइन में, तो मैंने उसको काट के निकाल दिया, वो इसलिए कि हमारा ये 5 फीट का पाइप है तो फिर उसमें इन नहीं करेगा। चलिए अब हमारे आखिरी टाके बचता है।
चलिए, जैसे हीट हो रहा है अंदर पाइप चला गया क्योंकि ये टाइट है पहले से ही। अभी देखिए मैंने सारे टाके को ब्रिजिंग कर दिया। यहाँ पे निकाला था इसको हीट करके मैं ब्रिजिंग कर दिया, ये भी हमारा हो गया। यहाँ पे एल्बो लगाया हुआ था, ये भी कर दिया मैंने। और हमारा सक्शन वाल और नीचे का डिस्चार्ज वाल, ये दोनों फाइनल हो चुका है। अब मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद यहाँ पे पिन वाल लगा दूंगा, जो चार्जिंग पिन वाल होता है वहाँ पे। और ये हमारा जो फ्लेयर है, इसका पुराना वाला फ्लेयर है, देख सकते हैं थोड़ा सा पाइप यहाँ से बेंड है पहले से, तो मैं इंसुलेशन को थोड़ा सा काट दूंगा और काट करके 5 8 और 3 8 दोनों का नया फ्लेयर बनाऊंगा, ठीक है। तो चलिए पहले फ्लेयर बना लेते हैं और इसको इसमें टाइट करके नाइट्रोजन डालेंगे। नाइट्रोजन डाल कर हम पूरे सिस्टम का क्या नाम है इसका प्रेशर मतलब लीक टेस्ट करेंगे कि यहाँ पर कहीं से लीकेज तो नहीं है, वाल से, फ्लेयर एलिंग की वाल से या चार्जिंग वाल से, या जहाँ पे मैं ब्रिजिंग किया वहाँ से, ठीक है। तो चलिए फ्लेयर बना के हम इसको फुली टाइट कर लेते हैं, ठीक है। अभी देखिए साथियों हमारा काम कहाँ तक पहुँचा। नया सक्शन वाल, डिस्चार्ज वाल लगाने के बाद, फ्लशिंग करने के बाद और ये सारे टाके को ब्रिजिंग करने के बाद फ्लेयर नट बना के मैंने पाइप टाइट कर दिया 5 8 का। नीचे भी 3 8 का हमने पाइप को अच्छे से टाइट कर दिया टेफ्लॉन टेप लगा के, ठीक है। और ये वाल यहाँ से खुला हुआ है, ये वाल यहाँ से खुला हुआ है। दोनों साइड में हमने ये जो चार्जिंग पिन होता है यहाँ पे जहाँ से पुश करते हैं, ये छोटा वाला, इसको दोनों वाल में मैंने लगा दिया है। सब कुछ लगाने के बाद मैंने पाइप को कनेक्ट कर दिया और कनेक्ट करने के बाद मैंने मशीन में नाइट्रोजन भी फिल कर दिया। और नाइट्रोजन देख सकते हैं, नाइट्रोजन का मीडियम सिलेंडर है और कितना हमने नाइट्रोजन को फिल किया है देख सकते हैं यहाँ पे, ये लगभग 200 के आसपास, यानी 190 के आसपास, 180 के आसपास PSI हमने इस पूरे सिस्टम में, यानी इन आउटडोर से लेके इनडोर तक जो पाइप हमारा जा रहा है यहाँ से इनडोर तक, इसमें नाइट्रोजन हमने फिल कर दिया। और नाइट्रोजन इसलिए फिल करते हैं कि जब भी हम ब्रिजिंग का काम करते हैं या कोई मैकेनिकल पार्ट्स चेंज करते हैं तो जहाँ से हम लोग चेंज करते हैं वहाँ से कोई माइनर लीकेज ना हो या कोई दूसरा क्या नाम है कि फिर इन फ्यूचर में रनिंग पीरियड में या गैस हमारा बाहर ना निकले, इसलिए हम नाइट्रोजन को फिल करते हैं ताकि हम उस लीक पॉइंट को प्रॉपर तरीके से चेक कर सकें। अगर लीक नहीं है तो इसके बाद का प्रोसेस होता है कि हम मशीन को वैक्यूम में डाल देंगे, ठीक है। तो चलिए हम पहले इसको लीक टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। और लीक टेस्ट करने से पहले इस वाल को भी हम निकाल लेंगे। कभी कभी क्या होता है, जिस चार्जिंग वाल से हम नाइट्रोजन डालते हैं वहीं से लीक हो जाता है, ठीक है। तो इसको डिस्कनेक्ट कर लेंगे, फिर अच्छे से प्रॉपर तरीके से चेक करेंगे। अभी देखिए साथियों, मैं लीक टेस्ट करने के लिए मतलब डिटर्जेंट और इसमें फेरी है, पानी है, लिक्विड फॉर्म में मैं इसको डाल के चेक कर ले रहा हूँ। और मैं अपने तरफ से कॉन्फिडेंस हूँ कि इसमें कहीं से लीकेज नहीं होगा, ठीक है। फेरी मार देने के बाद थोड़ा सा हम केयरफुली चेक करेंगे। वाल से यहाँ पे कोई लीकेज नहीं है, देख सकते हैं। इस वाल से भी कोई लीकेज नहीं है, देख सकते हैं। और ये तो नया है तो मैं श्योर हूँ कि यहाँ से भी लीकेज नहीं है और यहाँ से भी लीक नहीं है। फ्लोर नेट को मैंने फुल अच्छे से फ्लेयर बना के टेफ्लॉन टेप लगा के इसको टाइट कर दिया, तो यहाँ से लीकेज के चांस ना के बराबर है। इधर मैंने जो ब्रिजिंग किया था ये भी अच्छे तरीके से, इस पर भी कोई लीकेज नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे मैंने एल्बो लगाया था, तो मैं श्योर हूँ कि यहाँ से अब कोई लीकेज नहीं है, ठीक है। इसको केयरफुली हम चेक कर लेंगे, ठीक है। और ऊपर भी एक टाका है तो इसको भी हमने अच्छे से मार दिया, ठीक है। तो चलिए, मैं श्योर हूँ कि अभी लीकेज कोई नहीं है। जब लीकेज ना होने के कंडीशन में हमारा मशीन ठीक होता है तो इसके अंदर जो फिल किया हुआ नाइट्रोजन है उसको हम बाहर निकालते हैं, ठीक है। वो बाहर निकालने के लिए हम इसमें चार्जिंग लाइन लगाएंगे और वाल खोल देंगे, ऑटोमेटिक वहाँ से बाहर निकल जाएगा गैस से। उसके बाद क्या होता है कि हम मशीन को चार्जिंग प्रोसेस में डालते हैं, चार्जिंग के लिए, अरे वैक्यूम के लिए। वैक्यूम हमारा करीबन 20 से 25 मिनट के आसपास होता है, ठीक है। तो चलिए मैं वैक्यूम में डाल देता हूँ नाइट्रोजन निकालने के बाद। और एक चीज़ ध्यान में रखिए, यहाँ पे जो कैपिलरी रोल है इसको हम टाई बेल्ट से 2-3 टाई इसको मार देंगे, फुली टाइट कर देंगे ताकि रनिंग के टाइम वाइब्रेशन ना हो। अधिकतर क्या होता है वाइब्रेशन की वजह से यहाँ से लीक कर जाता है, ठीक है। तो मैं इसको फुली टाइट कर दूँगा। अभी देखिए साथियों, नाइट्रोजन पूरा निकाल देने के बाद मैं मशीन को वैक्यूम मशीन में लगा दिया हूँ और ये हमारा वैक्यूम मशीन है। अभी हम क्या कर रहे हैं, चल रहे हैं वैक्यूम करने के लिए। तो अभी हमारा वैक्यूम आधे घंटे के आसपास चलेगा। हमने लो साइड से वैक्यूम कर रहा हूँ, वो इसलिए कि इसका जो एक वाल लगाया हूँ डिस्चार्ज वाला, उसका जो SS line है, जहाँ से हम गैस चेक करते हैं, वो क्वार्टर से बड़ा वाला साइज़ है, तो इसलिए हम वहाँ पे SS line नहीं लगा सकते। तो सिर्फ मैं सक्शन से वैक्यूम कर रहा हूँ। दोनों वाल यहाँ LNG वाल खुला हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे हमारा वैक्यूम वाला वाल भी खुला हुआ, वहाँ से हमारा गैस भी खुला हुआ लो साइड का, जिससे पूरा गैस मशीन का यहाँ से बाहर निकाल के फेंक रहा है, ठीक है। अभी ये 20 से 25 मिनट प्रोसेस चलेगा। वैक्यूम होने के बाद मैं इसका गैस चार्जिंग करूँगा, तब तक इसको मैं बॉडी को अच्छे से पैक कर देता हूँ। अभी देखिए साथियों, हमारा लगभग आधे घंटे से ऊपर वैक्यूम हो चुका है और वैक्यूम में आप रीडिंग दे सकते हैं। ये जो ब्लू लाइन है हमारा बिल्कुल ग्रीन में चला गया है, सॉरी ये ग्रीन वाला जो नीडल है एकदम जीरो में चला गया हमारा, ठीक है। और ये आधा घंटे से ज़्यादा हमारा वैक्यूम हो चुका है। तो फिलहाल मैं इसको अच्छे तरीके से क्लोज कर दूंगा और क्लोज करके फिर मैं इसको वैक्यूम मशीन को बंद कर दूंगा, ठीक है। चलिए अभी देखिए 100% वैक्यूम हो जाने के बाद मैंने वैक्यूम मशीन को बंद कर दिया, ठीक है। हमारा यहाँ पे सप्लाई हमारा ऑलरेडी कनेक्ट कर दिया हूँ, ऑन नहीं है अभी फ़िलहाल में, किलोमीटर रेडी है हमारा, ठीक है। तो चलिए अभी फ़िलहाल में बंद पीरियड में इसका गैस डालते हैं करीबन 100 के आसपास, ठीक है। कंप्लीट वैक्यूम होने के बाद मैंने बंद पीरियड में ही गैस को उल्टा करके, सिलेंडर उल्टा करके 100 के आसपास मैंने प्रेशर डाल दिया है। देख सकते हैं यहाँ पर 100 से ऊपर चला गया हमारा स्टैंडिंग प्रेशर, ठीक है। तो मैं इसमें ज़्यादा गैस अभी बंद पीरियड में नहीं डालूंगा। मशीन को जा रहा हूँ स्टार्ट करने के लिए। स्टार्ट करके मैं एम्पियर को भी रीड करूँगा और धीरे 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 इसका प्रेशर को इंक्रीज़ करूँगा, यानी गैस चार्ज करूँगा, ठीक है। तो अभी चलिए मशीन को स्टार्ट करते हैं, फिर देखते हैं कितना गैस अंदर लेता है, ठीक है। अभी देखिए साथियों, मशीन हमारा चल रहा है और गैस चार्जिंग कर रहा हूँ। अभी इसमें 8.2 एम्पियर ले रहा है, 10 से 11 के आसपास एम्पियर जाएगा इसका। और देख सकते हैं इसके जो डिस्चार्ज लाइन है, डिस्चार्ज लाइन पर आइस आया हुआ है। इसका मतलब क्या है कि गैस अभी 100% चार्ज नहीं हुआ है, ठीक है। और जैसे आइस मेल्ट होगा समझ जाइएगा गैस हमारा 100% क्लियर हो गया। और एक चीज़ और है, इस गेज में हम देखेंगे तो गेज में हमारा लगभग 30 PSI के आसपास हमारा गया है, मतलब 25 से ऊपर गया है लो साइड में। और जैसे ये 50 के आसपास रीच करेगा हमारा आइस मेल्ट हो जाएगा और एम्पियर 10 और 10 या 10.5 के आसपास रीच कर जाएगा। तो 55 50 के आसपास मैं एम्पियर सॉरी प्रेशर को मैं इंक्रीज करूँगा और 10 से 10.5 के आसपास हमारा एम्पियर इसका रीच करेगा, ठीक है। और आइस मेल्ट हो जाएगा, उसके बाद हमारा कूलिंग प्रॉपर आना शुरू हो जाएगा। अभी देख सकते हो साथियों, हमारा जो आइस था डिस्चार्ज लाइन का वो मेल्ट हो चुका है, ठीक है। और हमारा एम्पियर 12 गया है, मतलब 11.5 के आसपास आ जाएगा ये ड्रॉप होकर, ठीक है। और एम्पियर इसका प्रेशर चेक कीजिए, प्रेशर हमने इसको कितना डाला है, 50, लगभग 50.2 के आसपास डाला है, यानी 52 के आसपास हमने डाल दिया, ठीक है। तो इस हिसाब से प्रेशर हमारा ठीक है। एम्पियर थोड़ा सा और ड्रॉप होगा, देख सकते हैं 12.1212 आ रहा है, ठीक है। और इसका रेटेड एम्पियर ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन किया हुआ है 11.5 के आसपास, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ से कूलिंग भी अच्छे तरीके से फील कर सकता हूँ, कूलिंग बिल्कुल बेहतरीन है इसका। तो इस तरीके से हमारा एम्पियर थोड़ा सा ज़्यादा है और हो सकता है कैपेसिटर चेंज करूँ तो इसका एम्पियर थोड़ा सा डिक्रीज हो जाए।
तो प्रेशर सही है हमारा, आइस मेल्ट हो गया वहाँ पर डिस्चार्ज लाइन का, कूलिंग प्रॉपर है सक्शन लाइन में, एम्पियर थोड़ा ज़्यादा है तो सर्विसिंग कर दूंगा इसका और कैपेसिटर चेंज कर दूंगा तो वो एम्पियर मेंटेन कर लेगा, ठीक है। और 11.5 या 11 के आसपास हमारा एम्पियर रीच कर जाएगा। तो इस तरीके से हम स्प्लिट एसी में वाल चेंज करने से लेकर कंप्लीट फ्लशिंग और कंप्लीट वैक्यूम और नया गैस चार्जिंग तक का हमने प्रोसेस इसमें पूरे वीडियो में हमने दिखाने का और समझाने का प्रयास किया। तो वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.